Welcome to my YouTube channel. मैं Sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बची हुई रोटियों से ऐसा नाश्ता बनाना बताऊंगी कि आप इसके आगे पिज़्ज़ा, कचौड़ी, समोसे, पकौड़ी सब खाना भूल जाएंगे। वैसे तो रात की रोटियां अगर बच जाएं तो सभी खाने के लिए नौटंकी करते हैं कि मुझे नहीं खाना, मुझे नहीं खाना। लेकिन आज के बाद लोग कहेंगे फैमिली में कि नहीं, दो रोटी ज़्यादा बना लेना, मुझे इसी का नाश्ता बना देना। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने दो रोटियाँ ले ली थी और ये बॉईल किए हुए आलू हैं जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। और कद्दूकस इसलिए किया है क्योंकि इसमें कोई भी गांठें ना रहें। और ये देखिए मैंने इसमें दो हरी मिर्च डाल दी है। नाश्ता हमारा जो है थोड़ा सा स्पाइसी बनेगा और बहुत ही क्रिस्पी भी बनेगा। और उसके बाद डाल देते हैं हम एक मीडियम साइज़ का प्याज कट किया था वो। और उसके बाद डाल देते हैं हम इसमें थोड़ा सा जीरा। खड़े जीरे का इस्तेमाल किया है, आप पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच डाला है धनिया पाउडर और आधा चम्मच डाला है मैंने लाल मिर्च का पाउडर। मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी स्पाइसेस जो हैं आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा गरम मसाला। सच में इतना टेस्टी हमारा नाश्ता बनेगा कि मैं क्या ही बताऊं आपको। और अब हम इसमें डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक। आप इसमें सब्जियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गाजर, शिमला मिर्च जो भी आपके पास है वो सब्जियां भी आप इस आलू की जगह पे डाल सकते हैं। और इस तरह से हम सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथ से मिक्स करना है, क्या है कि हाथ से अच्छे तरीके से मिक्स हो जाता है। तो इस तरह से हम मसाला जो है वो मिक्स करते हुए रेडी करेंगे। अगर आपने मेरे <laughs> वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लीजिएगा। और ये देखिए अब हम क्या करेंगे, अब इस एक घोल रेडी कर लेते हैं जिसके लिए भी मैंने genhu ke aate का ही इस्तेमाल किया है। नाश्ता जो है हमारा बिल्कुल और पूरी तरह से हेल्दी तरीके से मैंने बनाने की कोशिश की है। थोड़ा सा डालेंगे इसमें नमक। नमक हमने मसाले में भी डाला है, आलू का जो बनाया है उसमें, तो नमक इसमें हमें थोड़ा ही डालना है। थोड़ा सा धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। उसके बाद प्यारा सा कलर आए हमारे नाश्ते का, उसके लिए डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक घोल रेडी करेंगे हम। बहुत ज़्यादा पतला और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए घोल हमारा।
और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। मैं हर रोज़ आपके लिए कुछ नया बनाने की कोशिश करती हूँ अपने किचन में जाके, और वो भी सोचती हूँ कि मैं कुछ हेल्दी बनाऊँ, और ऐसा भी सोचती हूँ कि मतलब वही चीज़ें, चीज़ों का मैं अपने नाश्ते में इस्तेमाल करूँ जो हमारी किचन में इजी तरीके से मिल जाए। और अगर आप बची बची हुई रोटियों का इस्तेमाल कर रहे हैं तो सच में क्या ही कहने। और इस तरह से हमें इतना पतला घोल रेडी कर लेना है। और अब हम क्या करेंगे, घोल को बाजू रख देते हैं और इधर रोटियां ले लेते हैं। आपकी अगर सासू माँ हैं तो वो तो खुश हो जाने वाली हैं कि बहू हमारी बहुत ही अच्छी है और वो रात की रोटी का भी इतना टेस्टी नाश्ता बना देती है कि सच में पड़ोस में भी पता चल जाने वाला है आप अगर आप इस तरह से नाश्ता बनाएंगे तो। और अब हम इसमें डाल देते हैं, मैंने ये लिया था पिज़्ज़ा सॉस। अगर पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो कोई नहीं, नॉर्मल सॉस ले सकते हैं। चलिए नॉर्मल सॉस भी नहीं है तो आप हरी मिर्ची और धनिया की चटनी बना के उसको इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देते हैं ये जो आलू का मसाला बनाया था ना हमने, वो सच में बहुत ही टेस्टी बनेगा। अगर आपने बच्चों को इस टिफ़िन में दे दिया ना तो टिफ़िन तो पूरा फिनिश होके ही आना है। आप इसको कभी भी बना के खा सकते हैं इस नाश्ते को। सुबह, शाम, दोपहर में जब आपका खाने का मन करे तब आप बना लीजिए, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो आलू का मसाला पूरा हमने फैला लिया है अच्छी तरीके से और उसके बाद हम ये डाल देते हैं इसके ऊपर ये चीज़, मोज़रेला चीज़ है। आप इसके ऊपर प्रोसेस चीज़ भी डाल सकते हैं, मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं, या फिर स्लाइसेस वाला जो चीज़ आता है ना, आप उस चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर नॉर्मल ही जो पनीर होता है ना उसको भी आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं। सच में आपकी मर्ज़ी है, या फिर आप ऐसे ही बना लीजिए, कोई चीज़ नहीं है, कोई बात नहीं है, फिर भी आपका नाश्ता इतना टेस्टी बनेगा। सच में इस बात की मैं गारंटी लेती हूँ कि ये कितना टेस्टी बनेगा। और अब हम करते हैं यहाँ इसको कट। तो सबसे पहले जैसे हम पिज़्ज़ा को कट करते हैं ना, ठीक उसी तरह से इसको हमें कट करना है। इसको हम पहले चार टुकड़ों में कट करेंगे, मतलब रोटी के ऊपर प्लस का निशान लगा देना है। अब फिर से प्लस का निशान लगाएंगे, लेकिन उसके दूसरी साइड, मतलब बीच में से लगाना है। तो इस तरह से हमें चारों तरफ से प्लस का निशान लगाते हुए अपनी रोटी को हमें कट कर लेना है। और यहाँ इस तरह से कट भी बहुत ही इजी तरीके से हो जाएगा। और इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे।
जो रोटी के जो हिस्से हमने कट किए हैं, उनको एक के ऊपर एक हिस्से को रख देंगे और इस तरह से हर पार्ट को हमें एक के ऊपर रखते हुए इस तरह से ये लेयर हमें इसकी इस तरह से बना के रेडी कर लेना है। सच में बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनेगा, ये मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है। जब आप खुद बनाएंगे ना तभी आपको पता चलेगा कि सच में मैं झूठ बोल रही हूँ या सच बोल रही हूँ। बहुत इजी तरीके से बना है। सबसे बड़ी बात है, जो रोटियाँ हमारी रात की बच जाती हैं उन्हें हमें फेंकना पड़ता है और इससे अच्छा है कि हम इस तरह से नाश्ता बना के खाएं। को अगर आप नहीं बताएंगे ना कि ये मैंने रोटियों का नाश्ता बनाया है तो कोई समझ ही नहीं पाना है कि ये मैंने रोटी से नाश्ता बनाया है, वो भी बची हुई रोटियां। और ये देखिए इस तरह से हम एक एक पीस को घोल में डिप करेंगे। जो हमने genhu ke aate का घोल बनाया ना, उस घोल में हम डिप करेंगे और इसमें ऑयल में डाल देते हैं। गैस का फ्लेम हमें अब लो रखना है क्योंकि ऑयल हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। और अब हम इसको दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसको जो नीचे की लेयर है वो एकदम गोल्डन हो जाए और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी तरीके से हमारा नाश्ता बनेगा। इसमें जब अंदर से ये जो चीज़ मेल्ट होगा ना, उसका तो सच में टेस्ट आपको क्या ही बताऊं, बिल्कुल पिज़्ज़ा की फीलिंग आने वाली है आपको। अगर पिज़्ज़ा खाने का मन है तो आप इस तरह से ये रेसिपी आपके लिए एकदम से परफेक्ट है। और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई करेंगे उलट पुलट करते हुए। थोड़ा सावधानी के साथ काम करें क्योंकि ऑयल का काम जब भी करें तब सावधानी के साथ ही करें। बच्चों को अपने पास बिल्कुल भी ना खड़ा होने दें क्योंकि बच्चे तो बहुत ही नोटी होते हैं, तो वो कुछ भी कर सकते हैं, आप सोच भी नहीं सकते वो भी कर सकते हैं। तो चलिए बातों बातों में हमें पता ही नहीं चला हमारा नाश्ता भी रेडी हो चुका है, एकदम से गोल्डन ब्राउन, अंदर से सॉफ्ट, बाहर से क्रिस्पी। सच में आप पिज़्ज़ा भी खाने के लिए ना ही कहेंगे। ये घर में इस तरह से अगर बच्चे लोग आप आपसे कहेंगे मम्मी उस दिन के जैसा ही नाश्ता बना दीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगा था सच में। तो ये लीजिए हमारे नाश्ते की प्लेटिंग हो चुकी है। आप सॉस के साथ खाइए या फिर ऐसे ही खा लीजिए, आपकी मर्ज़ी है, आप जैसे खाना चाहें, बट ट्राई ज़रूर करिए। मेरे तरीके से रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।